प्लाजा पर टोल की राशि को लेकर हुआ विवाद, जमकर चले चाकू और डंडे। जिले के चाचौड़ा थाना क्षेत्र अंतर्गत जोगीपुरा पर बने टोल प्लाजा पर सुबह हुई टोल की राशि को लेकर विवाद में जमकर चाकू और डंडे चले। वहां उपस्थित टोल कर्मी ने हवाई फायरिंग की, जिससे इस विवाद को संभाला जा सके। इस झगड़े में छह लोगों के घायल होने की खबर सामने आई है, जिनमें से चार लोगों को ब्यावरा के अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मिली जानकारी के अनुसार टोल प्लाजा के सूत्रों ने बताया कि इंदौर से बारात की दो गाड़ियां टोल प्लाजा पर आकर रुकी, जिनका फास्ट टैग काम नहीं कर रहा था और उन्होंने टोल राशि अदा न करने की बात कही। इस बात को लेकर टोलकर्मी से 12-15 लोगों का विवाद हुआ और इसी विवाद में गाड़ी में सवार सभी लोगों ने चाकू और टामी से टोल कर्मियों पर हमला कर दिया। इस हमले में छह लोग घायल हो गए, जिनमें चार की हालत नाजुक बताई जा रही है। सभी हमलावर इतने बेखौफ थे कि उनको भगाने के लिए टोल प्लाजा के गार्ड ने हवाई फायरिंग की, तब कहीं जाकर हमलावर भागे। चार घायलों को ब्यावरा के पंजाबी अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जिनमें एक की हालत नाजुक बनी हुई है। ब्यावरा के सिटी कोतवाली क्षेत्र में मामला पंजीबद्ध किया जा रहा है। दोनों गाड़ियों में बारात के लोग बताए जा रहे हैं, जो कुंभ राज्य में किसी सम्मेलन में शामिल होने के लिए आए थे। सूत्रों के अनुसार इन 12-15 हमलावरों में से तीन को पुलिस ने पकड़ने में कामयाबी हासिल की है, लेकिन पुलिस सूत्रों से इस बात की पुष्टि नहीं हो सकी है।